गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हो मेरी चैनल पे एक copyright claim आ गया है। तो हम देखते हैं इसको अगर हम डिलीट करते हैं तो क्या copyright claim हट जाएगी या नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हो इस वीडियो पे एक copyright claim आ गई है, 57 सेकेंड्स का वीडियो है, यूट्यूब ने इसको रिमूव किया है। अगर हम इसको डिलीट करते हैं डिलीट फॉर एवर के लिए तो क्या ये क्लेम हट जाती है, आज हम ये देखेंगे इस वीडियो में। तो चलिए इस वीडियो को डिलीट करके यहाँ पे देखते हैं कि क्या होता है। तो गाइज़ यहाँ पे मैं copyright पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे ये ऑप्शन आपको मिल रहा है। इसके बाद यहाँ पे अगर आपके चैनल पे copyright claim होती है तो यहाँ पे आप देख सकते हो, वीडियो लिस्ट पे क्लिक कर सकते हो और यहाँ पे आपको देख रहा होगा कि यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे एक वीडियो पे copyright claim आ गई है। हम इसको डिलीट करके देखते हैं कि क्या होता है, ये copyright claim यहाँ से इस चैनल से हट जाती है या नहीं। तो अगर हम यहाँ पे रिमूव्ड पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे ये शो करता है this video was removed from YouTube, only you can see this video. तो यहाँ पे ये वीडियो रिमूव कर दिया गया है। अब हम देखते हैं यहाँ पे अगर हम यहाँ पे copyright claim पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम डिटेल्स देखते हैं, copyright claim take down, YouTube complied with legal copyright take down complaint about this video. यहाँ पे हम सी डिटेल्स पे अगर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको और भी डिटेल्स मिल जाती हैं। जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हो ये एक्सपायर होगी 11 फेब को, स्ट्राइक ऐड हुई है, यहाँ पे विजिबिलिटी रिमूव हो गई है, मोनिटाइजेशन भी नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आप एक्शन ले सकते हो, सिलेक्ट एक्शन पे आप क्लिक कर सकते हो। ये स्ट्राइक 55 डेज़ के लिए रह, रह, रहती है। तो मेरी चैनल पे भी ये स्ट्राइक 55 डेज़ के लिए रहेगी। अब मैं डिलीट करके देखूंगा कि क्या होता है। यहाँ पे हम कंटेक्ट क्लेमेंट से देख सकते हैं कि कौन किसने क्लेम की है। सबमिट ए काउंटर नोटिफिकेशन, हम काउंटर अगर हमको लगती है हमारी गलती नहीं है तो हम इस पर काउंटर भी कर सकते हैं। कंटेक्ट क्लेमेंट तो किसने क्लेम किया है यहाँ पे आप वो भी देख सकते हो। This is the email address from which we receive the take down complaint. यहाँ पे हम इस एड्रेस को कॉपी भी कर सकते हैं, तो इनको हम रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं। तो फ़िलहाल हम ऐसा नहीं करेंगे, हम डायरेक्ट ही इस वीडियो को ही डिलीट करते हैं फॉरएवर के लिए, देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, यहाँ पे उसके बाद हम डिलीट फॉरएवर पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे मैंने डिलीट फॉरएवर पे किया। उसके बाद ये बोल रहा है I understand that deleting is permanent and can't be undone. तो यहाँ पे डिलीट फॉरएवर पे मैं क्लिक करूँगा। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने ये video delete किया है। अब देख सक अब हम देखेंगे कि यहाँ पे क्या होगा copyright claim का। तो यहाँ पे मैं फिर से इस पे copyright claim पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो looking for a copyright claim that somebody made on your video, check the video list. तो यहाँ पे मैंने वीडियो तो डिलीट किया है लेकिन तब भी copyright claim नहीं हट गई है। यहाँ पे अभी भी ये दिखा रहा है कोई वीडियो है तो उस पर copyright claim है। तो यानी कि video delete karne sai आपकी copyright claim बिल्कुल भी नहीं हट हटती है। वो तभी हट जाती है जब आपके 55 डेज़ यानी कि थ्री मंथ्स कंप्लीट हो जाते हैं, तब आपके चैनल से copyright claim हट जाती है।